nomination task के दौरान Rakhi सावंत क्यों हुई emotional Abhinav शुक्ला को लेकर चलिए बताऊंगी आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। आपको बता दें कि nomination टास्क ने इस बार सभी कंटेस्टेंट्स को पेचो पेच में डाल दिया था। ऐसे में सभी कंटेस्टेंट्स के पास इस बार बहुत ही अनोखा तरीका था लोगों को, कंटेस्टेंट्स को नॉमिनेट करने के लिए। सलमान खान ने इस बात का जिक्र किया कि इस बार पहली बार एक nomination बुक खुलेगा और उसके पन्ने पर आपको उसका नाम लिखना है जिसे आप सेव करना चाहते हैं। लास्टली उस nomination बुक के पन्ने में जिसका भी नाम सुरक्षित रहेगा वो हो जाएगा इस nomination की प्रक्रिया से सेफ। ऐसे में सभी कंटेस्टेंट्स को एक एक करके आना था और वो किसे सेव करना चाहते हैं ये बताना था। वेल, आपको जैसा मैंने पहले बताया कि अर्शी और Rakhi और रुबीना तीनों ने Abhinav को ही बचाया, लेकिन सबसे ज़्यादा मुश्किल जो था वो Rakhi सावंत के लिए था, क्योंकि Rakhi ऑलरेडी जानती थी, वीकेंड के वार पर उन्होंने देखा था कि Abhinav जो हैं वो उनको काफ़ी हर्ट कर चुके हैं। बट ऑल दो वो Abhinav को नॉमिनेट कर सकती थी, लेकिन आपको बता दूं कि Rakhi सावंत ने ये सोचा कि वो तो Abhinav से प्यार करती हैं, वो तो Abhinav को लाइक करती हैं, और इस बात को ही सोच सोच कर वो बहुत ही emotional हो गई, फूट फूट कर रो पड़ी, बिल्कुल बहुत ज़्यादा रो पड़ी, क्योंकि ये सोचकर कि भले ही Abhinav उन्हें पसंद नहीं करते हों, लेकिन Rakhi फिर भी उन्हें पसंद करती हैं और फिर से Rakhi ने Abhinav को सेव किया। तो ये प्रूव करता है कि Rakhi सावंत बहुत ही emotional हैं और इसी तरीके से अगर वो Abhinav के लिए फोकस्ड हैं और उनके लिए ही हैं तो वो उनको ही सेव भी कर रही हैं। हमने आज तक जब भी Rakhi को देखा है, जब भी उन्हें किसी के लिए फेवर करना है, वो मोस्टली Abhinav के लिए ही फेवर करती हैं। और ऐसे में अब आपको बता दूं कि वीकेंड के वार पर क्योंकि सलमान खान ने ये बता दिया था कि अब ग्रैंड फिनाले बहुत ही नज़दीक है, इन तमाम चीज़ों को सोचते हुए भी Rakhi काफ़ी emotional हो गई थी। लेकिन लास्टली आपको बता दूं कि Rakhi सावंत ने Abhinav शुक्ला को ही सेव किया। क्या कहना है गाइज आपका इस खबर पर? Rakhi सावंत emotional हुई और फिर भी उन्होंने Abhinav शुक्ला को ही सेव किया, इस पर क्या कहना चाहते हैं? कमेंट करके जरूर बताएं अपने रिएक्शन हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।